Welcome back to my channel Professional Skills students. आज मैं आपको जून 2018 के CRSU/MDU ने जो एग्ज़ाम लिए थे उनके क्वेश्चंस पेपर दिखाने जा रही हूँ। I hope इनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। फर्स्ट है पेडागॉजी ऑफ फाइन आर्ट्स का जून 2018 में जो पेपर आया था उसमें फोर फोर नंबर के क्वेश्चन दे रखे हैं, जैसे कला सामग्री हो गया, संयोजन हो गया, ठीक है, क्यूबिन हो गया और स्टिल लाइफ हो गया। और यूनिट फर्स्ट में उन्होंने दे रखा है जो है कला कला प्रशंसा से आप क्या समझते हो, इसके इम्पोर्टेंस के बारे में बताना है। और हाई स्कूल के स्तर को कला को पढ़ाने के लिए ध्येय और वास्तविकता का क्या अर्थ है, व्याख्या कीजिए। और सेकंड यूनिट में दे रखा है फाइन आर्ट्स का जो है एंड सोसाइटी का रिलेशन बताना है, कलर कंपोजिशन, इसका पेडागॉजिकल एनालिसिस करना है। थर्ड यूनिट में दे रखा है इन्होंने मेथड दे रखा है और इसके बाद दृष्टिगत संप्रेषण वाला दे रखा है। और फोर्थ यूनिट में इवेलुएट वाला एंड अपने स्कूल के लिए ललित कला को कैसे समझाएंगे। और उसके बाद हम देखते हैं होम साइंस का। होम साइंस में जैसे क्वेश्चन दे रखे हैं, गृह ज्ञान शिक्षण के सामान्य उद्देश्य, समस्या समाधान विधि के गुण, इकाई योजना, शिक्षा शास्त्रीय विश्लेषण का अर्थ। और फर्स्ट यूनिट में इसका कंसेप्ट दे रखा है, what are the different programs दे रखे हैं सेकंड में। एंड सेकंड यूनिट में दे रखा है इन्होंने what are the different micro teaching skill दे रखी है। उसके बाद मेथड्स आ गए। थर्ड यूनिट में लेसन प्लान आ गया और शॉर्ट नोट बताना है हमने पेडागॉजिकल एनालिसिस पर। फोर्थ यूनिट में जैसे हेल्थ एंड हाइजीन दे रखा है, पेडागॉजिकल एनालिसिस एंड इवेल्यूशन का मूल्यांकन का दे रखा है। ठीक है, I hope student in question से आपको हेल्प मिलती होगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक करना ना भूलिए और बच्चों को भी शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। उसके बाद हम देखते हैं फिजिकल साइंस का। फिजिकल साइंस में जैसे history of physical science, metals of non metals, science exhibition, use of achievement test. First unit में नेचर एंड स्कोप और टैक्सोनॉमी यानी कि ब्लूम के आगे। और सेकंड यूनिट में पेडागॉजिकल एनालिसिस और लेसन प्लान। थर्ड यूनिट में मीनिंग प्रिंसिपल करिकुलम के और ऑडियो विजुअल एड्स। और फोर्थ यूनिट में दे रखा है इन्होंने टेकिंग सूटेबल टॉपिक बनाना है फिजिकल साइंस के ऊपर और teach the lecture cum demonstration method. और उसके बाद एवेल्यूएशन का, यानी इसमें एक आपको दे रखा है लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड का और दे रखा है अब आपका इवेल्यूएशन। इवेल्यूएशन का ज़रूर करना है स्टूडेंट, हर एक जो है आपके टीचिंग सब्जेक्ट में पूछा जाता है और कंपलसरी सब्जेक्ट में भी है आपका इवेल्यूएशन का, तो इस टॉपिक को आप ज़रूर करें। उसके बाद जैसे बायो का आ गया, history of biological science, meaning आ गया, इसका इंपॉर्टेंस आ गई, डिफरेंट डिफरेंस आ गया बिटवीन मेजरमेंट एंड एवेल्यूएशन का। यूनिट फर्स्ट में नेचर स्कोप आ गया, उसके बाद ब्लूम्स टैक्सोनॉमी आ गए, इंपॉर्टेंस एंड स्टेप्स आ गए, स्टेप्स इन्वॉल्व पेडागॉजिकल एनालिसिस आ गया। एंड then third unit में lesson plan, experiment learning, micro teaching और फोर्थ यूनिट में इवेल्यूएशन का आ गया और अचीवमेंट टेस्ट।
तो इन स्टूडेंट्स इन क्वेश्चंस को आपने करना है, अच्छी तरह से प्रिपेयर कीजिए। पेडागॉजिकल एनालिसिस हो गया, लेसन प्लान हो गया, करिकुलम हो गया, इवेल्युएट हो गया एंड स्किल्स हो गया। इन्हीं में से ही आपके क्वेश्चंस बन जाएंगे। एंड उसके बाद हम जो देखते हैं जून 2018 में पेपर हुआ था, इकोनॉमिक्स का देखते हैं। डिफरेंस बताना है इसमें बिटवीन एम्स एंड ऑब्जेक्टिव में, इम्पोर्टेंस आ गई टीचिंग की और इम्पोर्टेंस ऑफ डिस्कशन मेथड आ गया, ग्रेडिंग का आ गया। यूनिट फर्स्ट में इन्होंने नेचर स्कोप दे रखा है और economical becoming popular in school and college. Unit second में पेडागॉजिकल एनालिसिस और लर्निंग रिसोर्सेज। थर्ड यूनिट में दे रखा है क्राइटेरिया और दे रखा है quality and responsibility of a good economic teacher. Fourth unit में इवेल्युएशन का आ गया and open book examination as a new book new evaluation device in detail. Detail में बताना है हमने इवेल्युएशन के ही बारे में। उसके बाद जो हमारे क्वेश्चन पेपर आता है कंप्यूटर साइंस का आ गया। कंप्यूटर साइंस में जनरलाइजेशन ऑफ कंप्यूटर आ गया और mobile learning, practical books of computer subject, types आ गए। यूनिट फर्स्ट में जो है कंप्यूटर साइंस का कंसेप्ट आ गया और ब्लूम की टैक्सोनॉमी यूनिट सेकंड में है steel of skill of stimulation variation और मेथड आ गया कंप्यूटर साइंस का। टीचिंग मेथड बताना है हमने, एडवांटेजेस इसकी। थर्ड यूनिट में नीड एंड इंपॉर्टेंस बतानी है लेसन प्लान की और उसके बाद आ गया लेसन प्लान को कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। एंड then fourth unit में आता है मीनिंग इंपॉर्टेंस, पेडागॉजिकल एनालिसिस और एनालिसिस का एक टॉपिक दे रखा है ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका पेडागॉजिकल एनालिसिस हमने करके दिखाना है। ये है जून 2018 का जो CRSU/MDU ने एग्ज़ाम लिए थे। उसके बाद आता है मैथ्स का आ गया। मैथ्स में देखो इसका गणितीय तर्क विज्ञान की प्रकृति आ गया, पाठ्यवस्तु विश्लेषण आ गया, गणित में मनोरंजनात्मक क्रियाओं का महत्व आ गया, ये शॉर्ट में है। गणित शिक्षक और एक शिक्षण अध्यापक की व्यवसायिक उन्नति में योगदान आ गया और फर्स्ट यूनिट में इसके ऑब्जेक्टिव आ गए और फर्स्ट यूनिट में ही परिशुद्धता और सुंदरता का विस्तारपूर्वक वर्णन बता रखा है इन्होंने। और सेकंड यूनिट में जो आता है हमारा माध्यमिक कक्षाओं के गणित के पाठ्यक्रम के बारे में, उसके बाद गणित शिक्षण का आगमन तथा निगमन विधि, इंडक्टिव डिडक्टिव मेथड और संश्लेषण और विश्लेषण मेथड। थर्ड यूनिट में आ जाता है गणित मेला, गणित क्लब और इसकी क्रियाएं, गणित शिक्षण में सूचना संप्रेषण और फोर्थ में इवैल्यूएशन का।
टॉपिक आ जाता है और इसके मानक संदर्भ में इसका अंतर, ये सारे क्वेश्चंस आ जाते हैं इसमें। और उसके बाद कॉमर्स में जैसे इसका स्कोप आ गया, लेखाकरण आ गया, व्याख्या कौशल आ गई, मूल्यांकन की महत्ता आ गई। यूनिट फ़र्स्ट में आ गया एम्स एंड ऑब्जेक्टिव में बताना है, हमने एक्सप्लेन करना है ब्लूम का और मूल्यों का विस्तार पूर्वक वर्णन करना है। यूनिट सेकंड में जैसे विज्ञापन से आप क्या समझते हो, इसका पेडागॉजिकल एनालिसिस करना है और लेसन प्लान कहा गया। थर्ड यूनिट में करिकुलम की परिभाषा आ गई, इसका, इसकी प्रोसेस आ गई एंड एक्सप्लेनेशन स्किल आ गई, स्किल ऑफ एक्सप्लेनिंग। और फोर्थ यूनिट में आता है जैसे आ गया आपका कंटिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन और उपलब्धि परीक्षण यानी कि अचीवमेंट टेस्ट आ जाता है आपका। ये आपके आते हैं फोर्थ यूनिट में। एंड ठीक है, ये कॉमर्स की आ गया आपका क्वेश्चन पेपर। उसके बाद जो हमारा आता है सोशल साइंस का, सोशल साइंस में आ गया लक्ष्य और उद्देश्यों का अंतर बताना है। और उसके बाद आ गया वर्तमान सामाजिक प्रक्रिया में पाठ्यक्रम की कमियां क्या हैं, ग्रेडिंग प्रणाली आ गई, सामाजिक शैक्षिक विश्लेषण आ गया, पेडागॉजिकल एनालिसिस। यूनिट फर्स्ट में जो आता है मूल्य कंसेप्ट आ गया यानी कि सोशल साइंस में। उसके बाद आ गया सामाजिक विज्ञान विद्यालय में अन्य विषयों से संबंध आ गया इसका। सेकंड यूनिट में एक पेडागॉजिकल एनालिसिस का, एक लेसन प्लान का आ गया। और थर्ड यूनिट में जैसे करिकुलम से आप क्या समझते हो इसका महत्व बताना है, माइक्रो टीचिंग आ गई। फोर्थ यूनिट में एवेल्यूएशन का आ जाता है एंड अचीवमेंट टेस्ट आ जाता है। ठीक है, तो अचीवमेंट टेस्ट आ गया इसमें। इसको तैयार करने के लिए क्या क्या स्टेप्स आ गए इसके और कैसे उपयोगी होता है ये। उसके बाद जो आता है हमारा हिंदी का आ गया। हिंदी में जो बता रखा है इसका उच्चारण के दोष और निराकरण के उपाय, दृश्य श्रव्य साधन आ गए, नाटक की शिक्षण प्रणाली आ गई, हिंदी अध्यापक के गुण। और फर्स्ट यूनिट में भाषा विज्ञान की दृष्टि से देवनागरी लिपि के गुण दोष, मौखिक अभिव्यक्ति, कौशल शिक्षण का अर्थ बताते हुए बालकों को इसके विकास के कौन सी तकनीक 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 अपनाओगे। और यूनिट सेकंड में इकाई योजना वाला आ गया, सूक्ष्म शिक्षण से आप क्या समझते हो, व्याख्या कौशल और उद्दीपन परिवर्तन कौशल का वर्णन करना है। यूनिट थर्ड में औपचारिक और अनौपचारिक व्याकरण विज्ञान आ गया, अनुवाद विधि आ गया। फोर्थ में आदर्श पाठ्य पुस्तक की विशेषताएं और विभिन्न उद्देश्य और प्राप्ति के लिए मूल्यांकन यानी कि एक मूल्यांकन के लिए आ गया। एंड उसके बाद इंग्लिश का आ गया, इंग्लिश में एम्स एंड टीचिंग इंग्लिश के एम्स आ गए, लैंग्वेज लैब आ गई, रोल प्लेइंग आ गई, पीर सपोर्ट प्रोग्राम आ गए। फर्स्ट में डिफाइन लैंग्वेज को करना है हमने और।
उसके बाद ठीक है लिंग्विस्टिक प्रिंसिपल्स आ गए, अंडरस्टैंड अप्रोच आ गया। सेकंड यूनिट में define structural approach to teaching English, how will you the select the grading of structure, what do you mean by co curriculum activities आ गया। थर्ड यूनिट में आ गया what are the various features of English pronunciation, what is reading, reading को डिस्कस करके टीचर को डेवलप कैसे करते हैं, ये चीज़ आ गई। फोर्थ यूनिट में आ गया रेमेडियल टीचिंग और discuss the significance of significance बतानी है रेमेडियल टीचिंग की। What do you mean by evaluation, explain the technique of evaluation. तो ये क्वेश्चन थे आपके लास्ट ईयर प्रीवियस ईयर के। आई होप आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.